सो गुड मॉर्निंग गाइस, और आपके Crack EXAM चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 6 मई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, हाल ही में इंटरनेशनल डे ऑफ मिडवाइफ्स ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 5 मई को। तो 1992 से हर साल 5 मई को इंटरनेशनल डे ऑफ मिडवाइफ्स के रूप में मनाया जाता है। मिडवाइफ्स मतलब दाई माँ हो गई एक तरह से, और ये दिन जो है ये मिडवाइफ्स के काम को समर्पित है और माताओं और उनके नवजात शिशुओं को प्रदान की जाने वाली आवश्यक देखभाल के लिए मिडवाइफ्स की स्थिति के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है। सिंपल सा याद रखो, इंटरनेशनल डे ऑफ मिडवाइफ्स कब मनाते हैं? 5 मई को। और इस बार इसकी थीम क्या रही? Follow the data, invest in midwives. इसके अलावा 5 मई को इको डे मनाया, विश्व हाथ स्वच्छता दिवस, वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे, और इसकी थीम रही थी seconds save lives, clean your hands. अच्छा, अब इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो देखते हैं मई के महीने में कौन-कौन से हमने इंपॉर्टेंट डे मनाए। देखो, 1 मई को इंटरनेशनल लेबर डे मनाया, 2 मई को वर्ल्ड ट्यूना डे मनाया, और 2 मई को ही हमने अभी वर्ल्ड लाफ्टर डे भी मनाया, जो कि मई के पहले रविवार को मनाया जाता है। 3 मई को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे मनाया, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस। 4 मई को इंटरनेशनल फायर फाइटर डे, अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस मनाया, और 4 मई को ही कोल माइनर्स डे, कोयला खनिक दिवस मनाया, और 4 मई को ही वर्ल्ड अस्थमा डे हम लोगों ने मनाया। और उसके बाद 5 मई को ये 2 डे आपको और याद रखने। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए हाल ही में किसे यूनेस्को विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 के लिए चुना गया है? तो आंसर होगा मारिया रेसा। तो अभी मारिया रेसा को यूनेस्को, या इसे ही बोल दीजिए गुलेर्मो केनो विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 के विजेता के रूप में चुना गया है, और इसमें उन्हें पुरस्कार के रूप में पच्चीस हजार डॉलर मिलेंगे। और इस पुरस्कार का जो नाम है ये कोलंबियाई पत्रकार गुइलेर्मो केनो इसाजा के नाम पर रखा गया है। मारिया रेसा ये कौन है? ये फिलीपीन के जर्नलिस्ट हैं। बाकी ये नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है, कृति करंत, अभी वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी ये। और रुमाना सिन्हा सहगल नेल्सन मंडेला मानवतावादी पुरस्कार 2021 इन्होंने जीता था। बाकी Ranjit Singh Disale global teacher peace prize जीतने वाले पहले भारतीय बने थे ये। देखो यूनेस्को के बारे में बात करें तो इसकी फुल फॉर्म होती है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. Headquarter मिलेगा पेरिस फ्रांस में, और इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? ऑड्रे उजाले। तो ये याद रखना आप। पढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में तीसरी सबसे बड़ी भारतीय आईटी कंपनी कौन सी बन गई है बाजार पूंजीकरण के हिसाब से, मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से? तो आंसर होगा विप्रो।
तो अभी विप्रो कंपनी एचसीएल टेक्नोलॉजी के 2.62 ट्रिलियन रुपए बाजार पूंजीकरण यानी कि मार्केट कैपिटलाइजेशन को पीछे छोड़ करके 2.65 ट्रिलियन रुपए के बाजार पूंजीकरण को हासिल करने वाली तीसरी सबसे बड़ी भारतीय आईटी कंपनी बन गई है। क्योंकि पहले नंबर पे तो टीसीएस है, दूसरे नंबर पे इन्फोसिस है और अब तीसरे पे आ गई विप्रो। विप्रो जिसकी स्थापना होती है 1945 में, हेडक्वार्टर मिलेगा आपको बेंगलुरु में। इसके चेयरमैन कौन है? रिशद प्रेमजी हैं। बाकी देखो एचसीएल की चेयरपर्सन कौन है? रोशनी नाडर है, शिव नाडर की बेटी। इन्फोसिस के कौन है? एनआर नारायण मूर्ति हैं। और लार्सन एंड टुब्रो इसके चेयरमैन तो अनिल मनीभाई नायक हैं, लेकिन इसके एमडी सीईओ कौन है? एस एन सुब्रमण्यम है। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किस राज्य ने पर्वत धारा योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। तो अभी हिमाचल प्रदेश सरकार ने एक्वीफर्स यानी कि वो भूमिगत परत जिसमें पानी होता है, तो उसको पुनर्जीवित करने, पुनर्भरण करने और राज्य में पानी के प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए हिमाचल प्रदेश सरकार ने अभी ये पर्वत धारा योजना को शुरू किया है। तो क्या उद्देश्य है इस योजना का? कि अधिकतम समय के लिए पानी को बरकरार रखते हुए जल स्तर को बढ़ाना। अच्छा, कुछ अभी और योजनाओं से मैं आपको बताऊं तो उड़ीसा ने अभी गोपा बंधु संपदिका स्वास्थ्य बीमा योजना को शुरू किया। हरियाणा ने कोविड आपातकाल ऋण योजना शुरू की थी और महाराष्ट्र ने महासमृद्धि महिला सशक्तिकरण योजना को शुरू किया था। अब यहाँ पे तो बात हो रही है हिमाचल प्रदेश की, तो ये रहा मैप में हिमाचल प्रदेश। देखो हिमाचल प्रदेश की दो कैपिटल आपको मिलेगी। शिमला जो है इसकी समर कैपिटल है और धर्मशाला इस विंटर कैपिटल है। मुख्यमंत्री हो गए जयराम ठाकुर, गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय और चीफ जस्टिस कौन है? लिंगप्पा नारायण स्वामी। अभी हमने कल ही पढ़ा था कि 2022 तक हिमाचल प्रदेश हर घर जल वाला राज्य बन जाएगा। उसके अलावा संपूर्ण रूप से ई कैबिनेट लागू करने वाला पहला राज्य आपका हिमाचल प्रदेश ही है। और देश का पहला स्की पार्क ये बनेगा हिमाचल प्रदेश के शिमला में। अच्छा, भारत में पहली बार हींग की खेती कहाँ पे की गई थी? हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश के लाहौल घाटी में। और याद रखना हिमाचल प्रदेश देश का पहला राज्य बना नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने वाला। उसके अलावा 100% घरों में एलपीजी कनेक्शन वाला पहला राज्य भी आपका हिमाचल प्रदेश ही है। एक लोसर फेस्टिवल हो गया और फगली फेस्टिवल भी सुना होगा, ये हिमाचल प्रदेश में ही मनाया जाता है। रोहतांग टनल ये आपके हिमाचल प्रदेश में है, जिसका नाम अटल जी के नाम पर रखा गया था। तो इतना याद रखना। बढ़ते हैं आगे।
अच्छा बताइए, हाल ही में सशस्त्र बलों ने कोविड रोगियों के मानसिक स्वास्थ्य के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू किया? तो आंसर होगा को जीत ऑपरेशन। तो अभी सशस्त्र बलों ने भारत में मेडिकल सिस्टम और ऑक्सीजन आपूर्ति श्रृंखलाओं को मजबूत करने के साथ साथ लोगों की मानसिक स्वास्थ्य को सुनिश्चित करने के लिए ये को जीत नाम से एक ऑपरेशन शुरू किया है। मतलब मेडिकल थेरेपी के अलावा रोगियों को आश्वस्त होने की ज़रूरत है कि वे ठीक हो जाएंगे, मतलब मानसिक रूप से उन्हें स्ट्रांग बनाने की ज़रूरत है और उसी के लिए ये ऑपरेशन शुरू किया गया जिसका नाम है को जीत ऑपरेशन। अभी आपको याद होगा भारतीय नौसेना ने ऑपरेशन समुद्र सेतु द्वितीय को शुरू किया था, दूसरे देशों से ऑक्सीजन लाने के लिए था ये ऑपरेशन। और हमारी एयरफोर्स ने ऑपरेशन ऑक्सीजन शुरू किया था, वो भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, हाल ही में किसने भारत में कोविड केयर सेंटर स्थापित करने के लिए सीड्स के साथ समझौता किया है? तो आंसर होगा पेप्सिको फाउंडेशन। तो अभी पेप्सिको की परोपकारी शाखा पेप्सिको फाउंडेशन ने भारत में कोविड 19 टीकाकरण अभियान शुरू करने और कोविड केयर सेंटर स्थापित करने के लिए सीड्स के साथ समझौता किया। सीड्स मतलब sustainable environment and ecological development society. देखो पेप्सिको की बात करेंगे, इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में मिल जाएगा। वर्तमान में इसके सीईओ हैं रमन लुगाटा। इसकी पूर्व सीईओ कौन थी? इंदिरा नूई। और इंदिरा नूई का नाम अभी न्यूज में था क्योंकि इन्होंने एक बुक लिखी है। क्या नाम है उस बुक का? My life in full, work, family and our future. बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए, अभी हाल ही में आईसीसी ने नुवान जोयसा पर छह साल का प्रतिबंध लगा दिया। आपको बताना है ये किस देश के प्लेयर है? आंसर होगा श्रीलंका के। तो अभी श्रीलंका के पूर्व खिलाड़ी और कोच क्या नाम है? नुवान जोयसा। तो अभी आईसीसी के भ्रष्टाचार निरोधक न्यायाधिकरण ने, तो अभी आईसीसी ने मैच फिक्सिंग करने का दोषी पाए जाने पर नुवान जोयसा पर सभी फॉर्मेट से, क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से छह साल के लिए प्रतिबंध लगा दिया है। अच्छा, अभी श्रीलंका के एक और प्लेयर का नाम न्यूज में था क्योंकि अभी इन्होंने रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है और हमने पढ़ा था छह बॉल पर छह छक्के लगाने वाले ये पहले श्रीलंकाई प्लेयर भी बने थे। देखो आईसीसी की बात करें तो आईसीसी की स्थापना कब हुई थी? 1909 में। आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जिसका हेडक्वार्टर दुबई यूएई में है। इसके सीईओ मनु साहनी और इसके अध्यक्ष कौन है? ग्रेग बार्कले, जो कि न्यूजीलैंड से हैं। आईसीसी ने एक नया अवार्ड शुरू किया था, आपको पता है, प्लेयर ऑफ द मंथ। तो जनवरी की अगर बात करेंगे तो ICC men's player of the month का अवार्ड मिला था ऋषभ पंत को। महिलाओं में शबनीम इस्माइल को मिला था जो कि साउथ अफ्रीका से हैं। और फरवरी की बात करेंगे तो पुरुषों में यानी कि ICC men's player of the month का अवार्ड मिला आर अश्विन को और ICC women's player of the month का अवार्ड मिला टेमी बेयॉन्ट टेमी बेमोंट को, जो कि इंग्लैंड की प्लेयर है। जबकि मार्च महीने की बात करेंगे तो पुरुषों में मिला भुवनेश्वर कुमार को और महिलाओं में मिला लिजेल ली को। ये साउथ अफ्रीकन है। तो इतना आप याद रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, अभी हाल ही में हल्के लड़ाकू विमान तेजस बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले पद्मश्री से सम्मानित किस वैज्ञानिक का निधन हो गया? आंसर होगा मानस बिहारी वर्मा। तो देश के पहले सुपरसोनिक लड़ाकू विमान तेजस को बनाने में अहम भूमिका निभाने वाले पद्मश्री से सम्मानित डॉक्टर मानस बिहारी वर्मा का भी निधन हो गया। तो डीआरडीओ में रक्षा वैज्ञानिक रहे डॉक्टर मानस बिहारी वर्मा, ये पूर्व राष्ट्रपति जो थे एपीजे अब्दुल कलाम उनके सहयोगी भी रहे थे और इनका भी निधन हो गया। बाकी ये जो है ना जगमोहन मल्होत्रा, ये जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल थे। वैसे ये गोवा के भी राज्यपाल रहे और दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर भी रह चुके हैं। जम्मू कश्मीर के ये दो बार गवर्नर रहे थे, इनका भी निधन हो गया। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में सरकार ने ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर के आयात पर यानी कि उसके इंपोर्ट पर आईजीएसटी को 28% से घटाकर कितना कर दिया? तो आंसर होगा 12%। आईजीएसटी यानी कि integrated goods and service tax. तो अभी हाल ही में सरकार के द्वारा विदेश से ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर मंगाने के नियमों में कुछ बदलाव किए गए, जिसमें अगर आप ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर अब मंगवाते हो तो उसके आयात पे यानी कि उसके इंपोर्ट पे आईजीएसटी है वो पहले 28% लगता था, लेकिन अभी उसे घटाकर कितना कर दिया, 12%। इसका कारण आपको पता ही है, देश में ऑक्सीजन की कमी है। लेकिन ये जो छूट है ये 31 जुलाई 2021 तक ही है। अच्छा, जीएसटी की full form goods and service tax, जो एक तरह का अप्रत्यक्ष कर है, इनडायरेक्ट टैक्स। अच्छा, जीएसटी से कुछ पॉइंट्स मैं आपको याद दिलाऊं। अच्छा चलो बताओ, विश्व में जीएसटी सबसे पहले कहाँ पे लागू हुआ था? ये हुआ था 1954 में फ्रांस में। और भारत में, भारत, भारत में कब लागू हुआ था? 1 जुलाई 2017 को। इसीलिए तो हम 1 जुलाई को जीएसटी दिवस के रूप में मनाते हैं। और अगर पूछा जाए भारत में सबसे पहले जीएसटी किस राज्य में लागू हुआ था, तो आंसर होगा असम में, और सबसे लास्ट में जम्मू कश्मीर में। चलिए बताइए, भारत का जो जीएसटी है वो किस देश के मॉडल पर आधारित है? तो कनाडा। और जीएसटी लागू करने का सुझाव किस समिति ने दिया था? विजय केलकर समिति ने। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जीएसटी को समाप्त करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है, तो आंसर होगा मलेशिया। और जीएसटी परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? फाइनेंस मिनिस्टर होती है, जो कि है निर्मला सीतारमन आज के टाइम पे। तो इतना आप थोड़ा बहुत ध्यान रखो, यहाँ से बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए 2021 में जी सेवन विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो आंसर होगा ब्रिटेन। तो इस जी सेवन विदेश मंत्रियों की बैठक में भारत की तरफ से हमारे जो विदेश मंत्री हैं सुब्रमण्यम जयशंकर जी, वो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे।
और सिंपल से याद रखो 2021 में जी सेवन विदेश मंत्रियों की बैठक का आयोजन कौन कर रहा है? ब्रिटेन। ब्रिटेन के लंदन में होगी। जी सेवन यानी कि ग्रुप ऑफ सेवन। अच्छा बताइए, क्या भारत जी सेवन का सदस्य है? तो आंसर होगा नहीं। तो वो सात देश कौन कौन से हैं? France, Germany, Italy, Britain, Japan, USA और कनाडा। और पहला जी सेवन समिट हुआ था आपका 1975 में, जो कि फ्रांस में हुआ था। और पिछले साल फोर्टी सिक्स्थ नंबर का जी सेवन समिट होना था अमेरिका में, लेकिन वो स्थगित कर दिया गया था। और इस बार ये हो रहा है फोर्टी सेवेंथ नंबर का ब्रिटेन के लंदन में। अब बात ब्रिटेन की है तो ये रहा मैप में ब्रिटेन, कैपिटल इसकी लंदन हो गई। और आपको बता दूं अभी दिसंबर में ही ग्लोबल पावर सिटी इंडेक्स जो आया था उसमें लगातार नौवें साल दुनिया का सबसे आकर्षक शहर रहा लंदन। इसकी करेंसी क्या है? पाउंड स्टर्लिंग है। प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन। अभी आप लोगों ने पढ़ा था सेल्फ ड्राइविंग कारों के उपयोग को मंजूरी देने वाला पहला देश बना था ब्रिटेन। और इस साल नवंबर में जो आपका कोप 26 जलवायु सम्मेलन होगा ये ग्लासगो स्कॉटलैंड में होगा। और इसके लिए ब्रिटेन ने अध्यक्ष के रूप में किससे नियुक्त किया था? आलोक शर्मा को। और एक दिन के लिए भारत में ब्रिटेन की हाई कमिश्नर बनी थी कौन? चेतन, चैतन्या वेंकटेश्वरन। वैसे भारत में ब्रिटिश हाई कमिश्नर उच्चायुक्त कौन है? अलेक्जेंडर एलिस हैं। और ब्रिटेन में भारतीय उच्चायुक्त हैं गायत्री कुमार। और ब्रिटेन के एक फार्मूला वन ड्राइवर भी हैं, क्या नाम है? लुइस हैमिल्टन है, जो कि मर्सिडीज के ड्राइवर हैं। और वैसे लंदन से आप याद रख लो, लंदन शहर शहर पॉल्यूशन चार्ज जोन लागू करने वाला पहला शहर बना था। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला प्रश्न है, बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो आंसर होगा ममता बनर्जी। तो लगातार तीसरी बार पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री पद की शपथ ली इन्होंने, ममता बनर्जी ने। ममता बनर्जी की पार्टी का नाम क्या है? तृणमूल कांग्रेस पार्टी। और इसने 290 सीटों में से 213 सीटें जीती है। अच्छा, अभी कहाँ कहाँ पर चुनाव हुए थे? असम में, तमिलनाडु, केरल हो गया, पुडुचेरी और पश्चिम बंगाल में हुए थे। तो सबका थोड़ा थोड़ा ओवरव्यू मैं आपको दूं तो असम को लेते हैं पहले। इसमें 126 सीटों पर चुनाव हुए और यहाँ पे सर्बानंदा सोनोवाल की सरकार थी बीजेपी की, तो बहुमत तो बीजेपी को ही मिला है, यही सरकार बनाएगी। अब मुख्यमंत्री ये सर्बानंदा सोनोवाल रहेंगे या नहीं रहेंगे देखते हैं। तो देखो यहाँ पे जो आप ध्यान रख सकते हो वो ये है कि यहाँ पे दो गठबंधन बने थे। एक तो बीजेपी का जो गठबंधन था उसका नाम क्या दिया गया? मित्र जोत। और का, और कांग्रेस का जो गठबंधन था उसको नाम दिया गया महाजोत। और उसके अलावा असम के बाद बात करते हैं अगर पुडुचेरी की, तो यहाँ पे तो आपको पता है राष्ट्रपति शासन था। कुछ समय पहले यहाँ के मुख्यमंत्री जो थे नारायण स्वामी, उन्होंने इस्तीफा दे दिया था और वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर किरण बेदी को हटा दिया गया था। और अभी यहाँ पे इलेक्शन हुए, बहुमत तो बीजेपी को मिला है।
और बाकी केरल की अगर बात करेंगे तो एलडीएफ यानी कि लेफ्ट डेमोक्रेटिक पार्टी, इसको बहुमत मिला है। पिनाराई विजयन की पार्टी है ये, तो मुख्यमंत्री तो यही बनेंगे। बाकी पश्चिम बंगाल हो गया। एक तमिलनाडु, तमिलनाडु में बात कर लें डीएमके पार्टी की, द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, इसको बहुमत मिला है। ये करुणानिधि की पार्टी थी और उनके निधन के बाद उनके बेटे स्टालिन, इन्होंने चुनाव जीत लिया है। तो बाकी जैसे जैसे हर राज्य में मुख्यमंत्री शपथ लेते जाएंगे मैं आपको बताता जाऊंगा। तो अभी तो शपथ ली है पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ने, जिनका नाम है ममता बनर्जी, तो इनका नाम अभी आपको याद रखना है। पश्चिम बंगाल की कैपिटल क्या होती है? कोलकाता। और कोलकाता किस नदी के किनारे है? हुगली नदी के किनारे। चलो अब आप कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता दो पश्चिम बंगाल के गवर्नर का नाम क्या है और वहाँ के चीफ जस्टिस का नाम क्या है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न बताइए, गोल्डमैन सैक्स ने वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान लगाया? तो आंसर होगा 11.1%। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था आरबीआई के नए डेप्यूटी गवर्नर कौन बन गए, तो आंसर होगा टी रविशंकर। बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है, आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइस देखिए, प्लीज़ अगर सेशन अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में, जो भी आपका फ्रेंड सर्कल हो गया या जिन भी लोगों को आप जानते हैं जो स्टडी करते हैं, तो प्लीज़ उनके साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना है। तो ये मुझे आपको बार बार कहने की ज़रूरत ना पड़े, इसलिए मैं मैक्सिमम टाइम आपको वीडियो के लास्ट में ही कहता हूँ, बीच में नहीं कहता हूँ। तो आप इसे थोड़ा सा प्रायोरिटी देकर और अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी समझ करके इसको शेयर ज़रूर करा करें।